नमस्कार, आप देख रहे हैं bihar tak, मैं हूं आपके साथ सुकन्या सिंह। बुधवार को Nishikant Dubey ने एक ट्वीट किया और उसके बाद बिहार की अस्मिता पर चर्चा शुरू हो गई। बिहारवासी जानने को उत्सुक हो गए कि आखिर गाहे बगाहे Bihari शब्द का इस्तेमाल करके राजनीतिक जो नेतागण हैं वो एक दूसरे पर निशाना साधने के लिए क्यों बिहार की अस्मिता से खिलवाड़ करते हैं। अभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि हम आपको अभी बताने जा रहे हैं बिहार की अस्मिता पर पिछले कुछ समय में दस बड़े हमले कब कब हुए। सबसे पहले और ताजा मामला जो है वो है Nishikant Dubey का। Nishikant Dubey ने बुधवार को ट्वीट करके टीएमसी नेता, टीएमसी की सांसद जो महुआ मोइत्रा हैं उन पर निशाना साधा और कहा कि जो संसद की आईटी संबंधित समिति की बैठक में महुआ मोइत्रा ने उनको Bihari गुंडा कह के संबोधित किया और ये उत्तर भारत के रहने वाले यूपी और बिहार वासियों का अपमान है, हिंदी भाषियों का अपमान है। बता दें कि ये पहला मौका नहीं है, इससे पहले भी कई बार बिहार को लेकर कई अपमानजनक बातें कही गई है, बिहार की अस्मिता पर हमला किया गया है। चलिए दूसरा उदाहरण आपको बताते हैं। ये मामला बहुत पुराना नहीं है, ये भी टीएमसी से जुड़ा हुआ है। इससे पहले जब पश्चिम बंगाल में विधानसभा का चुनाव हो रहा था तब खुद Mamta banergy ने कहा कि यूपी बिहार से गुंडे मंगवाकर बीजेपी के नेता पश्चिम बंगाल में हत्या करवाना चाहते हैं। इसके अलावा चलिए एक और उदाहरण देते हैं। तीसरा मामला तमिलनाडु का है, जहां पर एमके स्टालिन सरकार में मंत्री KN NEHRU ने Bihari लोगों पर अपमानजनक टिप्पणी की और कहा कि बिहारियों के पास दिमाग नहीं होता। उस वक्त भी इस बयान पर खूब बवाल हुआ था। इससे पहले अब आपको लेकर चलते हैं दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में, जब राहुल गांधी चुनाव प्रचार के लिए बिहार पहुंचते हैं और बिहार के स्वर्णिम इतिहास का जिक्र तो करते हैं, लेकिन साथ ही कह देते हैं कि बिहार जो है वो बेरोजगारों की फैक्ट्री है। ये बिहार की अस्मिता पर चौथा हमला था। अब आपको लेकर चलते हैं कोटा, जहां पर बीजेपी के विधायक भवानी सिंह ने बड़ा हमला किया बिहार वासियों पर। बता दें कि बड़ी संख्या में बिहार के छात्र आईआईटी और मेडिकल की तैयारी करने के लिए कोटा जाते हैं और जब वहां पर एक Bihari छात्र की हत्या होती है तो पूरे मामले पर गंभीरता दिखाने की बजाय बीजेपी के विधायक कहते हैं कि जो बिहार के छात्र यहां पर आते हैं उनका बैकग्राउंड खंगालना चाहिए, क्योंकि वो यहां पर आकर खून खराबा करते हैं, उत्पात मचाते हैं। बिहार की अस्मिता पर छठा हमला किया था मध्य प्रदेश के तब के मुख्यमंत्री कमलनाथ ने। उन्होंने कहा था कि मध्य प्रदेश में वहां के मूलवासियों को रोजगार इसलिए नहीं मिलता क्योंकि यूपी बिहार के लोग यहां आकर उनका रोजगार ले लेते हैं।
अब मध्य प्रदेश के बाद आपको लेकर चलते हैं दिल्ली, जहां से बिहार की अस्मिता पर सातवां हमला Kejriwal ने किया और कहा कि जो बिहार के लोग हैं वो 500 रुपए रेल का भाड़ा खर्च करके दिल्ली आते हैं और लाखों का इलाज कराकर चले जाते हैं। बिहार की अस्मिता पर आठवां हमला भी दिल्ली से हुआ, जब तब की मुख्यमंत्री दिवंगत शीला दीक्षित ने बिहार की अस्मिता पर हमला करते हुए कहा था कि जो यूपी बिहार से भीड़ दिल्ली आती है उस वजह से दिल्ली के इंफ्रास्ट्रक्चर पर भारी दबाव की स्थिति है। बिहार की अस्मिता पर नौवां हमला गाहे बगाहे महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना की तरफ से किया जाता है। हर मुद्दे पर वो बिहार के लोगों की अस्मिता पर हमला करते हैं, चाहे सुशांत के सुसाइड का मामला हो या फिर महाराष्ट्र का कोई भी मुद्दा क्यों ना हो। जब भी महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के नेताओं को मौका मिलता है वो बिहार वासियों पर हमला भी करते हैं, जुबानी हमला भी करते हैं और साथ ही कई बार फिजिकल अटैक भी करते हैं, जिसके वीडियो लगातार वायरल होते हमने देखा है। अगर बिहार की अस्मिता पर दसवें हमले की हम बात करें तो ये हमला गाहे बगाहे शिवसेना की तरफ से भी होता रहता है। अगर हम शिवसेना की राजनीति की बुनियाद की बात करें तो शिवसेना की राजनीति की बुनियाद ही यूपी बिहार के विरोध पर टिकी है। वो हमेशा जो मराठी लोग हैं उनके हितों की बात करते हैं, लेकिन उनके हितों की बात करते करते कई बार वो बिहार की अस्मिता पर भी ठेस पहुंचाते हैं और महाराष्ट्र में रहने वाले बिहारियों पर निशाना साधते हैं। राजनीति में बिहार की अस्मिता पर निशाना साधने का इतिहास पुराना रहा है। राजनीतिक फायदे के लिए या राजनीतिक गतिरोध को जाहिर करने के लिए कई बार नेतागण जो बिहार के बाहर के हैं वो बिहार के नेताओं के साथ ही बिहार वासियों पर हमला Bihari शब्द का इस्तेमाल करके किया करते हैं। एक बार फिर से Nishikant Dubey पर अटैक करते हुए जब महुआ मोइत्रा ने Nishikant Dubey को Bihari गुंडा कहा, उसके बाद एक बार फिर से सवाल उठने लगा कि आखिर क्यों Bihari या बिहारवासी या बिहार के नेता बाहर के नेताओं के लिए सॉफ्ट टारगेट बन जाते हैं, क्यों बिहार वासियों को सेकेंड क्लास सिटीजन के तौर पर ट्रीट किया जाता है कई मौकों पर। बिहार की अस्मिता के लिए bihar tak की जंग चलती रहेगी। आप बिहार की खबरों के लिए देखते रहिए Bihar Tak.